राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अपने आखिरी पड़ाव पर है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सूबे के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर। सर, किस तरीके से देखते हैं राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को, जितना जन सैलाब जो है वो Haryana में देखने को मिला?
नहीं, देखिए, Haryana में लोगों की संख्या उन्होंने काफ़ी प्रयास किया और संख्या को इकट्ठा किया, वो तो बात सही है, लेकिन यात्रा किसी विचार के साथ शुरू की गई हो, वो विचार क्या है जिसके लिए यात्रा शुरू की? यानी कि कहीं भी कोई विचार कोई दे नहीं सके। इतनी लंबी यात्रा करने के बावजूद भी राजीव राहुल गांधी जी कोई मैसेज छोड़ नहीं सके पूरे देश में कि उनकी यात्रा किसके लिए है।
किस तरीके से देखते हैं, नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि 2024 में Haryana के अंदर कांग्रेस जो है वो सरकार बनाने जा रही है। इतना दावा जो नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा की तरफ से किया गया, उसका क्या धरातल आप देखते हैं?
नहीं, देखिए, इससे कम दावा कैसे करेंगे भाई? मुख्य विपक्षी दल है, पार्टी है, और मुख्य विपक्षी दल भी ना हो, मैं तो ये कहूँगा कि जिनका कोई एक आधार भी नहीं है, जिनके पास एक वोट भी नहीं, वो यही कहेंगे सरकार हम बनाएंगे। सरकार तो सारे ही लोग कहेंगे। देखिए, चुनाव लड़ना तो लोग तो यही कहेंगे कि हम सरकार बनाएंगे, तो उनको कहना ही पड़ेगा अपने वर्करों को भी काम पे लगाना या पार्टी को भी आगे चलाना, तो ये तो कहना ही पड़ेगा कि अगली बार हम सरकार बनाएंगे। तो मैं
विपक्ष जिस तरीके से पोर्टल्स की सरकार की संज्ञा देकर जो है वो सरकार पर तंज कसते हुए नजर आ रहे हैं, हालांकि सरकार द्वारा जो पोर्टल्स खोले गए हैं, सच्चाई ये है कि अमूमन बहुत से पोर्टल्स जो है वो सुचारू रूप से काम भी नहीं कर रहे। किस तरीके से उन पोर्टल्स की जो सुचारू रूप से काम करने की जो शैली है, किस तरीके से उसको आगे के आने वाले समय में उसको सुचारू रूप से किया जाएगा, क्या कुछ रणनीति के तहत सरकार जो है उसके ऊपर काम करती हुई नजर आ रही है?
देखिए, दुनिया में एक बदलाव आया, पहले अलग टाइप का था, अब अलग टाइप का। अब टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप होगी कि उसका लाभ उठा के आप बड़ी आसानी से कुछ काम कर सकते हो, जिसमें आपको कहीं आना जाना नहीं पड़ेगा, आपको ऑफिस में नहीं जाना पड़ेगा, आप घर बैठे बैठे भी अपने काम कर सकते हो। तो उन सारों को अगर हम इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, हम लागू करना चाहते हैं, जिससे जनता को लाभ होगा, ये स्वाभाविक सी बात है। देखिए, जब कोई नई चीज़ आप शुरू करोगे, सारे लोग उसके एक्सपर्ट नहीं होते। अब जो बड़ी उम्र के लोग हैं उनके लिए निश्चित तौर से उनको एक मुश्किल लगती है कि भाई हमने, अब हमें उनको पता नहीं है, हमें काम इसको, इसको कैसे इसको हम चलाएं, हमें उसका पता नहीं है। लेकिन जो लोग उसके जानकार हैं वो एक मिनट में सारा का सारा कुछ बता देते हैं। तो आने वाली जो जनरेशन है निश्चित तौर से वो उसी पे जाएगी पोर्टल पे, तो कभी ना कभी तो शुरुआत करनी पड़ेगी ना जी।
अगर हम आपके विभाग की बात करें तो आपने जिस तरीके से एक टैब्स जो हैं वो वितरित किए गए प्रदेश के अंदर, काफ़ी मात्रा में टैब्स आपने वितरित किए, तो समस्या यहाँ आ रही है कि बहुत से जो अध्यापक हैं उनको टैब्स ज़रूर मिल चुके हैं, लेकिन उनकी एम्प्लॉई आईडी जो है वो जनरेट नहीं हुई, जिस वजह से वो बच्चों को जो है वो शिक्षा नहीं प्रदान कर पा रहे। उसको लेकर क्या कुछ कहेंगे? खासतौर पे ये शिकायत जो है वो आरोही मॉडल स्कूल्स की तरफ से जो है वो सामने आई है। समस्त स्कूल्स के जो अध्यापक हैं उनकी एम्प्लॉई आईडी ही जनरेट नहीं हुई, जिस वजह से बच्चों को जो है वो शिक्षा नहीं मिल पा रही, जिस तरीके से डिस्टेंस एजुकेशन की आप बात कर रहे हैं।
तो देखिए, उसमें कुछ समस्याएं हमारे सामने आ रही हैं और निश्चित तौर से हमने जो अपनी जो है डायरेक्टर है उसको मैंने बुलाया था और उसके जो मैं इस का काम लगाया था और वो निश्चित तौर से बहुत अच्छे तरीके से सारे काम को देख रही है। लेकिन अभी जो एम्प्लॉय आईडी के बारे में आपने बात कही जनरेट नहीं हुई है, तो निश्चित तौर से मैं इसके बारे में पता करूंगा और अगर कहीं इस प्रकार की खामी है तो निश्चित तौर से उसको दूर करेंगे। ये बात सही है कि हमने इतना बड़ा काम शुरू किया तो निश्चित तौर से समस्याएं तो अभी आएंगी इसमें, लेकिन ये बहुत ही उपयोगी सा, साबित होगा। अब देखिए, जो हमारे बच्चे हैं उनके पास इस प्रकार के साधन ना तो उनके घर में थे न थे, उनके भी उनके लिए भी प्रॉब्लम है, और जो हमारे टीचर हैं उन्हें भी अभी तक इस प्रकार से नहीं किया था। तो आने वाले टाइम में निश्चित तौर से इससे लाभ होगा। हम काफ़ी प्रयास कर रहे हैं, लगे हैं इसमें, कोई खामी ना रहे।